पार्ट टू इस बात का ध्यान रखें कि जिस भी व्यक्ति के अंदर potential, performance, skill and will ये चारो qualities हैं वो perfect, capable व्यक्ति है potential, performance, skill and will में भी आप 3 चीजों पर focus कीजिएगा कि कहीं वो long gap in the career यानि कि उनके career में लंबा gap तो नही है जिसमें काफी समय से उसने काम ना किया हो इसके कई कारण हो सकते हैं इसके बाद कहीं वो जॉब होपर तो नहीं है यानि कि हर 6 महीने में वो जॉब छोड़ता रहता है इसके अलावा कई बार होता है कि कोई व्यक्ति ना तो उसकी जॉब में लंबा कैप है और ना ही वो जॉब होपर है बलकि वो किसी कमपनी में लंबा टिका है जैसे कि 5-10 साला दे तो उस कैंडिडेट के करियर में उसे कितनी बार प्रमोशन मिला या कितने अवोर्ड्स मिले बाचीत करने का तरीखा कि वो कैसे बात करता है वो टीम मेंबर्स के साथ कैसे बात करेगा कस्टमर्स से कैसे बात करेगा यदे वो लीडर बनता है, तो कैसे टीम और स्टाफ को मैनज करेगा? Critical condition में वो कैसे परिस्तिती और काम को संभालेगा? ध्यान दे, यदे आप एक wholesale व्यापारी हैं, तो आपको अपने चुने हुए candidates में ये सारी खुबियां चेक करनी पड़ेगी, जब ही आप किसी को हार करें, तो उस candidate का background ज़रूर चेक कर लें, ऐसा ना हो कि अंजानी में आप किसी criminal background के व्यक्ति को काम पर रख लें, जब आपने किसी candidate को हार कर लिया, तो आप उसका स्वागत करें, उसे अपनी company और काम के बारे में बताएं, कहां क्या समस्या है, उसे कैसे मैनुच करना है, आप उस पर कौन सी जमेतारी दे रहे हैं उसको बताएं, और उसे feel कराएं कि आज से अब ये काम उसका है, जिसे उसे संभालना है आदें, तो दोस्तों ये थे कुछ पॉइंट्स कि होल सेल व्यापारी कैसे अपने स्टाफ को हार करें, ओके क्रेडिट, बिजनस ओके है,